बढ़ते अगली खबर की युवक की गोली मारकर हत्या करने के मामले में क्राइम ब्रांच और पुलिस की संयुक्त टीम ने घटना में शामिल नौ आरोपियों में से छह को गिरफ्तार किया है। वहीं एक आरोपी पहले से ही जेल में बंद है। बाकी बचे दो फरार आरोपियों के ऊपर वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने पच्चीस पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित किया है। इन आरोपियों ने पहले मृतक से पांच लाख रुपए की मांग की थी, जिससे कि मृतक ने साफ मना कर दिया था। इस बात पर आरोपियों ने व्यक्ति की हत्या कर दी और मौके से सभी आरोपी फरार हो गए, जिसमें पुलिस ने छह आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।
गैंग में अभी तक नौ लोग प्रकाश में आए हैं। नौ लोग में छः लोग गिरफ्तार कर चुके हैं। सातवां पहले से जेल रितेश की हत्या के बाद ही पुलिस के रडार में आया था, बट वो अपने मौजूदगी लखनऊ में रखा सीसीटीवी का फुटेज वगैरह दिखाया, बट पूरा प्लानिंग और लॉजिस्टिक्स में पूरा साथ में था। उसको पुलिस ने पहले पकड़ा, साक्ष्य न होने की वजह से उसको जेल भेज दिया गया। अब, अब बाकी की गिरफ्तारी के बाद उसका एनालिसिस के बाद वो सब सामने आएंगे।
बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बुलंदशहर के अनूप शहर कोतवाली क्षेत्र में एक दर्दनाक सड़क हादसा हो गया, जहां एक मासूम बच्चे की ट्रक की चपेट में आने से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि बाइक सवार दंपत्ति बच्चों को लेकर सफर कर रहे थे, तभी महिला के हाथ से अचानक बच्चा फिसल गया। तभी बच्चा पीछे से आ रहे ट्रक की चपेट में आ गया, जिससे कि बच्चे की मौके पर ही मौत हो गई। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने बच्चे के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की तहकीकात में जुट गई है। गोरखपुर में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की नामांकन प्रक्रिया कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच शुरू कर दिया गया है। जिला पंचायत सदस्य का नामांकन कलेक्ट्रेट परिसर में और ग्राम प्रधान ब्लॉक प्रमुख क्षेत्र पंचायत सदस्यों का नामांकन ब्लॉक पर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच शुरू हो रहा है। आपको बता दें कि कलेक्ट्रेट परिसर में संबंधित अधिकारी सुरक्षा व्यवस्था की पल पल जानकारी ले रहे हैं, जिससे कि नामांकन भरने आए प्रत्याशियों को किसी प्रकार की दिक्कत का सामना न करना पड़े। तो नामांकन प्रक्रिया के लिए कड़ी सुरक्षा की व्यवस्था की तैयारी की गई है। इससे पहले आपको बताते चले कि जो इस तरीके से राज्य चुनाव निर्वाचन आयोग ने जो गाइडलाइंस जारी की है कि जो प्रत्याशी कोरोना पॉजिटिव थे या फिर उन्हें कोरोना हुआ है तो वो अपने जो उनके घर के गार्जियन हैं या फिर कोई सदस्य हैं उनके जरिए वो अपना नामांकन दाखिल कर सकते हैं। हालांकि आपको बताते चले कि जो गाइडलाइंस जारी किए गए हैं उसमें मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए कहा गया है। जिस तरीके से आपको बताते चले कि चुनाव है, चुनाव को देखते हुए कोरोना का भी एक बार फिर से प्रकोप बढ़ा है देश में। लगातार जिस तरीके से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं तो ये चिंताजनक है। इसको लेकर जो राज्य निर्वाचन आयोग है उसने सख्त रुख अख्तियार कर लिया है और साफ तौर पर कहना है कि कोई भी अगर लापरवाही करता है तो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।